अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी मज़ेदार सी hyderabadi khatti dal। आहा हा, चावल के साथ बहुत ही मज़ेदार लगती है, ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दाल बनाते हैं आज की, मज़ेदार सी। चलिए, ये बढ़िया सी दाल बनाने के लिए मैंने ली है अरहर यानी कि तुअर दाल, तूर दाल जो हम कहते हैं ना, वो वाली दाल ली है। बट आप चाहें तो मसूर दाल में भी ये वाली बढ़िया सी दाल बना सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक मुट्ठी से कम इमली ली है, इसे दो तीन पानी से धो के एक कप पानी डालकर इसे भिगा के साइड पर रहने दीजिए आधे घंटे के लिए। अब हम आते हैं दाल के ऊपर। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम दाल ली है, अरहर की दाल है और मैं कुकर में बना रही हूँ तो मैंने भिगाया नहीं। अगर आप पतीली में बनाना चाहते हैं तो एक घंटे पहले इसे दो तीन पानी से धो के एक घंटे भिगाने रहने दीजिएगा, उसके बाद पतीली में बनाइएगा। चलिए, मैंने भी दो तीन पानी से धो लिया है। यहाँ छः सात टमाटर है, गोल गोल पहिए के शेप में मैंने काट कर रखे हैं। और वो जो साइड पर हरी मिर्चियाँ हैं ना, वो ज़्यादा तीखी नहीं है, फीकी वाली है, लेस स्पाइसी वाली है। इसके लिए मैंने तीन चार लिए हैं और मैंने मोटा मोटा काट लिया है। अगर आप स्पाइसी वाली मिर्च लेना चाहते हो तो कम डालिएगा, अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। हाँ, अब इसमें डाल दीजिए एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच स्पाइसी वाला लाल मिर्च पाउडर और तीन कप पानी डालकर एक बार चला लीजिए इसे। कुकर का ढक्कन लगा दीजिए और इसे फास्ट आंच पर एक सीटी खिला लीजिए। जब एक सीटी हो जाए तो स्लो आंच पर 12 से 15 मिनट तक इसे स्लो आंच पर रहने दीजिए। जब 15 मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिएगा बंद। तकरीबन थोड़ा समय हो चुका है तो यहाँ पर मैं ये जो इमली रखी थी इसे बहुत अच्छे से मिक्स करके इसका गूदा यानी कि इसका पल्प निकाल लेती हूँ। कुछ नहीं, मिक्स कर लीजिए और अच्छे से छान लीजिए तो वो बन गया हमारा पल्प और उसे साइड पर रख दीजिए। चलिए, कम्प्लीटली ठंडा हो जाए तो खोलकर चेक कर लीजिए। ये देखिए बढ़िया सी दाल हो चुकी है। तो अब मैं इसे झेर लेती हूँ। मैं यूजुअली दालों को झेरती नहीं हूँ तो मेरे पास झेरनी नहीं है, तो मैंने इसी से काम चला लिया है। और इसमें सबसे पहले मैंने एक कप पानी डाल दिया कि थोड़ी लूजन अप हो जाए और इसे मैं ट्रांसफ़र कर देती हूँ जिस पतीली में मैं बना रही हूँ उसी के अंदर। अब आप चाहें तो कुकर के अंदर ही बघार दे सकते हैं और फिर आप प्याले में निकाल लीजिएगा। एक कप कुकर के अंदर डालकर मैंने चलाकर दाल में डाल दिया है। एक बार चला लीजिए दाल को। आप गाढ़ापन अपने स्वाद अनुसार रख सकते हैं, कितनी आपको चाहिए। बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए, थोड़े से कड़ी पत्ते डाल दीजिए। अब आप मिर्चियां अपने स्वाद अनुसार फिर से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ फिर से वही वाली लेस स्पाइसी वाली
हरी मिर्चियों को थोड़ा लंबा लंबा बारीक काट कर डाला है। आप स्पाइसी वाली लेंगे तो कम डालिएगा, अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। हाँ।
अच्छा, अब मैं यहाँ पर सारा इमली का पल्प डाल देती हूँ। अब ये है कि आप पहले थोड़ा डाल दीजिए, फिर मिक्स कर कर चेक कर लीजिए। अगर आपको कम लगे या खटास, यहाँ क्या खटास आप आपके स्वाद अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि मैंने पूरा डाला तो आपको भी पूरा डालना ही है ना।
आप आपके स्वाद अनुसार एडजस्ट कर लीजिएगा। मुझे अभी भी गाढ़ापन कम लगा तो मैंने एक कप और पानी डाल दिया। तो तकरीबन मैंने तीन कप पानी डाला है। आप पानी अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। दो छोटे चाय के चम्मच नमक डाल दीजिए या स्वाद अनुसार डालिएगा। चूल्हा फास्ट आंच पर पहले तो चालू कर दीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। जब अच्छा उबाल आ जाए तो मीडियम आंच कर कर इसे बार बार चलाते रहिएगा कि नीचे लगे ना, और 10 मिनट तक मीडियम आंच पर इसे पका लीजिए। बार बार चलाते रहिएगा कि ये दाल भी तो पकनी चाहिए ना हमारी। 10 मिनट हो चुके हैं, मैं दाल हटा देती हूँ और यही चूल्हे के ऊपर आप तड़का लगाने के लिए एक कढ़ाई रख दीजिए छोटी सी। इसमें मैं डाल देती हूँ तीन टेबल स्पून भर कर असली घी। आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं। अब इसमें डाल दीजिए बारह तेरह लहसुन, मीडियम आंच पर रख दीजिए। लाइट गोल्डन ब्राउन हुए तक उसे पकने दीजिए।
हुँ।
साइड पर मैं यहाँ थोड़ी सी कोथमीर डाल देती हूँ, यानी कि हरा धनिया हमारी दाल के ऊपर। चलिए अब लहसुन लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए ना तो चूल्हा कर दीजिए स्लो आंच। यहाँ पर डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच सरसों, एक छोटा चाय का चम्मच जीरा और इसे थोड़ा सा तड़तड़ा जाने दीजिए। जब हल्का तड़तड़ा जाए तो चूल्हा कर दीजिए बंद और 10 12 15 कड़ी पत्ते और तीन चार तोड़कर आप सूखी लाल मिर्ची डाल दीजिए। चूल्हा बंद में ये दोनों लास्ट की चीजें डालिएगा और ये तड़का मजेदार सा हमारी दाल के ऊपर डाल दीजिए और ये बन गई हमारी हैदराबादी बढ़िया सी khatti dal chawal के साथ सर्व कीजिएगा, मजा आ जाएगा आपको। इमली की खटास अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा और स्पाइस, जो भी तरीके का स्पाइस इस वाली रेसिपी में मैंने डाला है आप आपके स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। तो बन गई हमारी रेसिपी। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके फीडबैक्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, तो लाइक कर दीजिए इस वाले वीडियो को। उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो की लिंक जरूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।